हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम लोग Syntax टॉपिक के अंतर्गत Pronoun से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट रूल्स हैं उन्हें एक्सरसाइज के माध्यम से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके सोल्यूशन के साथ हम लोग नियम को समझेंगे और साथ ही साथ मैं आपको जो भी एक्सरसाइज में क्वेश्चन है उनका सोल्यूशन भी प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि अगर आपको बोर्ड एग्जाम इनमें से कोई भी क्वेश्चन देखने को मिले तो आसानी से आप उनका आंसर लिख सके। तो चलिए बगैर समय वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं और Pronoun संबंधी जो भी इंपॉर्टेंट नियम है उन्हें हम लोग एक्सरसाइज में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछेंगे उनके माध्यम से अच्छे से समझ लेते हैं। तो स्टूडेंट, जैसा कि देख सकते हैं मैंने इस बोर्ड पर लिखा है rules of Pronoun, अर्थात Pronoun के नियम। तो Pronoun के नियम से संबंधित यहाँ पर मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस लिखे हैं, तो इनसे संबंधित जो भी तो स्टूडेंट जैसा कि देख सकते हैं मैंने इस बोर्ड पर लिखा है rules of Pronoun, अर्थात Pronoun के नियम। तो Pronoun के नियम से संबंधित यहाँ पर मैंने एक्सेलेंट इंग्लिश ग्रामर बुक से एक्सरसाइज लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट जैसा कि देख सकते हैं मैंने इस बोर्ड पर लिखा है rules of Pronoun, अर्थात Pronoun के नियम। तो Pronoun के नियम से संबंधित एक्सेलेंट इंग्लिश ग्रामर बुक से मैंने एक्सरसाइज यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस एक्सरसाइज में जो भी सेंटेंस पूछे गए उनमें क्या एरर है Pronoun संबंधी मैं आपको इस वीडियो में स्पष्ट करने वाला हूं और आपको मैं आंसर के साथ साथ नियम भी स्पष्ट कर दूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिखा है करेक्ट the following sentences, अर्थात आ रहे वाक्यों को शुद्ध कीजिए। यहाँ पर पहला जो सेंटेंस है one must do his duty, यानी हर किसी को अपना कर्तव्य अवश्य पूरा करना चाहिए। तो वन के साथ अपना की स्पेलिंग जो है वह वंस लिखा जाता है। तो पहले वाले सेंटेंस में जहां पर आपका हिज है वहां पर आप हिज न लिखकर आपको क्या करना है, वंस का प्रयोग करना है। एक चीज याद रखिएगा, आप ही के साथ हिज का प्रयोग करते हो लेकिन आपको वन के साथ वंस का प्रयोग करना होगा। इसके बाद है I you and he went to Delhi, अर्थात मैं, तुम और वह दिल्ली गए। तो जब भी किसी एक वाक्य में तीनों पर्सन के Pronoun का प्रयोग हो, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तो उनका क्रम 231 का रखते हैं। 231 का मतलब पहले सेकंड पर्सन आएगा, फिर थर्ड पर्सन आएगा, फिर फर्स्ट पर्सन आएगा। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, पहले हमको देखिए 231, पहले हम लोग सेकेंड पर्सन लिखेंगे, अर्थात हमको लिखना होगा, पहले हमको यू लिखना है, उसके बाद 231 यानी कि थर्ड पर्सन यानी हमको ही लिखना है, और उसके बाद हमको एंड I अर्थात आई लिखना है। इस तरह से करेंगे तो आपका यह करेक्ट हो जाएगा, यानी I you and he went to Delhi यह इनकरेक्ट है। आप इसे जब करेक्ट करेंगे तो आपको लिखना होगा यू कामा देकर he and I went to Delhi. इसके बाद अगला सेंटेंस है being a very cold day, यानी एक बहुत ही ठंडा दिन होते हुए I could not go out, मैं बाहर न जा सका। तो यहाँ पर देखेंगे तो हमको क्या करना है, नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट, इसमें अर्थात इट का प्रयोग नहीं किया गया, कर्ता का प्रयोग नहीं है, तो हम लोग को इसमें इट का प्रयोग करना है। यानी तीसरे वाले सेंटेंस में हमको इट का प्रयोग करना है, it being nominative absolute मैंने सिंथेसिस में पढ़ाया हुआ है, अगर आप उस वीडियो को वॉच नहीं किया तो वॉच कर लीजिए, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, it being हो जाएगा। इसके बाद अगला है you should avail of this opportunity, तुम्हें इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। अवेल, इंजॉय, प्राइड, यह सब ऐसे कुछ ट्रांजिटिव वर्ड हैं जिनके साथ आपको रिफ्लेक्सिव Pronoun का प्रयोग करना होता है। तो अवेल के साथ देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट you आया है, तो यू का जो रिफ्लेक्सिव निजवाचक सर्वनाम होता है यानी रिफ्लेक्सिव Pronoun जो होता है वह होता है आपका your self, ठीक है। तो हम लोग इस तरह से कर सकते हैं। तो हमको क्या करना है, अवेल के बाद हमको रिफ्लेक्सिव Pronoun you का your self use करना है, अवेल your self, ठीक है। तो यह इस तरह से हो गया। इसके बाद अगला है it is me who did it. तो यहां पर याद रखिएगा कि यहां पर जो हमारा Pronoun आया है मी, यह सब्जेक्टिव केस में होना चाहिए वर्ब is के लिए। तो यह चीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा यह क्वेश्चन पूछा जाता है, तो it is I रहेगा। तो पांचवें वाले क्वेश्चन में आपको याद रखना है it is, आपको ऑब्जेक्टिव फॉर्म नहीं लिखना है बल्कि सब्जेक्टिव फॉर्म लिखना है आई, ठीक है, it is I. इसके बाद अगला सेंटेंस देखते हैं, your self are responsible, यानी तुम स्वयं जिम्मेदार हो। तो रिफ्लेक्सिव Pronoun किसी भी वाक्य का सब्जेक्ट नहीं होता है, यह चीज याद रखिएगा, रिफ्लेक्सिव Pronoun वाक्य का सब्जेक्ट नहीं होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, your self जो है वह यू यानी कि यू का रिफ्लेक्सिव Pronoun है, तो हम लोग यहाँ पर यू लिखने वाले हैं। तो you your self यानी तुम स्वयं ही क्या हो, जिम्मेदार हो। आप चाहो तो your self को लास्ट में भी लिख सकते हो, लेकिन आपको यू लिखना ही होगा। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है I and you have done it. तो यहाँ पर देखिए दो हमारे पर्सन के Pronoun आए हैं, फर्स्ट और सेकंड के, तो इनका क्रम 231, यानी पहले हमको सेकंड लिखना होगा फिर फर्स्ट लिखना होगा। तो हम करेंगे क्या, हमको पहले यू लिखना है फिर एंड I यानी कि फर्स्ट पर्सन का Pronoun लिखना है। इसके बाद है this book is my, यह किताब मेरी है, ऐसा कुछ कहना चाहता है, लेकिन यहाँ पर माई लिखा है, तो माई के बाद या आवर के बाद ऐसे पजेसिव केस के बाद हमको कोई नाउन चाहिए, लेकिन यहाँ पर नाउन आया नहीं है, इस वजह से पजेसिव केस का जब आप रूप याद करते हैं तो देखेंगे माई और माइन, our ours, तो आपको जो दूसरा पजेसिव रूप होता है माइन, हमको उसका यूज करना है क्योंकि इसके बाद नाउन नहीं आया है। अगर नाउन आता तो ठीक होता, लेकिन यहाँ पर नाउन आया नहीं है, इस वजह से हम लोग क्या करने वाले हैं, जहां पर माई है वहां पर हमको लिखना होगा माइन, ठीक है, यह किताब मेरी है, ऐसा कुछ कहना चाहता है।
इसके बाद what is it, यह क्या है, which troubles you so much, यानी वह क्या है, यानी what is it, यह क्या है या कौन सी बात है, which troubles you so much, जो तुमको इतना अधिक परेशान करती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो इंट्रोगेटिव Pronoun है वाट है, तो इंट्रोगेटिव Pronoun अगर आपका वाट आ जाता है या हु आता है तो उसके साथ हमारा रिलेटिव Pronoun which नहीं चलता है बल्कि दैट चलता है। तो हमको जहाँ पर विच है, विच की जगह हमको किसका प्रयोग करना है, दैट का प्रयोग करना है। यह चीज़ याद रखिएगा। हु अगर आपका इंट्रोगेटिव Pronoun आया है या फिर वाट आया है तो उसके साथ हमारा रिलेटिव Pronoun जो है वह विच नहीं लिखा जाता है बल्कि दैट लिखा जाता है। इसके बाद you and I have done my task, तो यहाँ पर देखिए जो हमारा पर्सन के Pronoun का क्रम है 231 उसके अनुसार सही है, लेकिन याद रखिएगा जब फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन या थर्ड पर्सन आ जाए, तीनों पर्सन आ जाए, तो हमेशा ही जो Pronoun आता है पजेसिव केस का वो हमेशा ही फर्स्ट पर्सन का प्लूरल होता है। तो यहाँ पर यू जो है सेकेंड पर्सन है और आई जो हमारा फर्स्ट पर्सन आ चुका है, तो इस वजह से हमारा जो ये पजेसिव केस का Pronoun है यह प्लूरल रहेगा, अर्थात फर्स्ट पर्सन का प्लूरल लिखा जाता है। तो फर्स्ट पर्सन का प्लूरल अगर हम बनाएंगे तो माई का जो है वो हमारा आवर हो जाएगा। तो हमको क्या करना है, जहां पर हमारा यह माई आया है वहां पर हमको आवर लिखना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला है one should keep his word, यानी हर किसी को अपना वादा पूरा करना चाहिए। तो यहाँ पर वन के साथ पजेसिव केस में वन आपको वंस का प्रयोग करना होता है, जैसा कि मैंने पहले क्वेश्चन में बताया। तो आपको क्या करना है, वंस लिखना होगा, ठीक है। इसके बाद हुम बुक is this, यह किताब किसकी है, तो हुम जो है वह ऑब्जेक्ट के रूप की तरह कार्य करता है, जबकि हुज अपना के लिए कार्य किया जाता है। तो यहाँ पर हुम नहीं हुज, तो आपको हुज का प्रयोग करना होगा, हुज बुक is this, इस तरह से। इसके बाद जो अगला सेंटेंस है I will avail of this chance, तो सेम यही क्वेश्चन है, बस यहाँ पर अपॉर्चुनिटी की जगह क्या कर दिया है, चांस कर दिया है, अवसर। तो हम क्या करेंगे, अवेल के बाद जो आई का रिफ्लेक्सिव Pronoun है उसका यूज करने वाले हैं। जैसा कि मैंने बताया अवेल, प्राइड, इंजॉय, यह सब कुछ ऐसे वर्ब हैं जिनके साथ रिफ्लेक्सिव Pronoun का प्रयोग किया जाता है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर जो अवेल है उसके बाद हमको अवेल के बाद my self लिखना होगा, ठीक है, my self लिखना होगा, क्योंकि मैंने अभी आपको जो बताया था नियम, आई से आपका बनेगा my self. इसके बाद जो अगला सेंटेंस मैंने लिखा है it is I who has done it, या मैं ही हूँ जिसने यह किया है। तो यहाँ पर आई जो है सब्जेक्टिव रूप में है, ठीक है, लेकिन आई जो है सब्जेक्टिव रूप में है वह ठीक है, लेकिन आई के अनुसार यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब आता है, यानी हु के बाद जो वर्ब आएगा या फिर हेल्पिंग वर्ब या फिर जो भी वर्ब आएगा वह इसी सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो आई के अनुसार हैज नहीं बल्कि हमारा क्या आएगा, हैव आएगा। तो हम क्या करने वाले हैं, जहाँ पर आई है वहीं पर हमको सॉरी I के लिए हमको कि हैज का प्रयोग नहीं करना है बल्कि हैव का प्रयोग करना है। तो हम लोग हैज की जगह किसका प्रयोग करेंगे, हैव का प्रयोग कर देंगे। स्टूडेंट्स इसके आगे और भी क्वेश्चन है उनको भी हम लोग देख लेते हैं और समझ लेते हैं। तो स्टूडेंट्स अगला सेंटेंस है none of the two sisters is married, अर्थात दोनों बहनों में से कोई भी विवाहित नहीं है। तो मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि नन का और एनी का प्रयोग जो है वह दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए किया जाता है, और जब दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं का संबंध हो तो हम आइदर या नाइदर का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर दो बहनों की बात की जा रही है, दो लोगों के बीच संबंध है, इस वजह से हम लोग नन नहीं बल्कि नाइदर का प्रयोग करेंगे। तो हमको इस तरह से जहां पर नन है वहीं पर हमको नाइदर लिखना होगा, तो हमारा इस तरह से करेक्ट होगा, neither of the two sisters is married, यानी दोनों बहनों में से कोई भी मैरिड नहीं है। इसके बाद अगला सेंटेंस है one should take care of his health, यानी हर किसी को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। तो वन के साथ पॉजिटिव केस में हिज नहीं बल्कि वंस का प्रयोग किया जाता है अपना के लिए, तो हमको वंस प्रयोग करना होगा हिज की जगह, ठीक है। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है वह है let you and I go there, यानी let you and I go there. तो यहाँ पर देख सकते हैं लेट के साथ हम लोग जानते हैं कि ऑब्जेक्टिव फॉर्म यूज किया जाता है, तो यू हमारा ऑब्जेक्टिव फॉर्म में ठीक है, बट ये जो आई है यह सब्जेक्टिव फॉर्म में है, तो let you and me go there, तो यहाँ पर यानी तुमको और मुझे वहाँ जाने दो। तो यहाँ पर जो हमारा आई है या ऑब्जेक्टिव रूप में होना चाहिए, तो हम लोग क्या करते हैं, जहाँ पर आई है वहाँ पर हमको मी लिखना होगा, यह चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है उसको देखते हैं, he is one of those people, यानी वह उन लोगों में से एक है who knows everything, जो कि हर किसी चीज़ को जानते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा दोज आया है, those people, तो those people के अनुसार यहाँ पर नोज नहीं आना चाहिए क्योंकि प्लूरल है, तो यहाँ पर नो आना चाहिए हमारा। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पर नोज है वहाँ पर हम केवल नो लिखेंगे, यह चीज़ याद रखिएगा। देख सकते हैं those people हमारा जो प्लूरल है इस वजह से नोज नहीं नो रहेगा, ठीक है। इसके बाद अगला सेंटेंस है हुज did you punish, तो यह कहना चाहता है तुमने किसको सजा दिया। तो हुज जो है पजेसिव रूप की तरह कार्य करता है अपना के लिए, तो यहाँ पर हम लोग ऑब्जेक्टिव रूप यूज करेंगे तो हो जाएगा हमारा whom, whom did you punish, तुमने किसको सजा दिया। तो हम लोग हुज की जगह क्या करने वाले हैं, हुम प्रयोग करने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है उसे देखते हैं, I who are your friend will help you, मैं जो तुम्हारा मित्र हूं तुम्हारी मदद करूंगा। तो यहां देख सकते हैं आई है तो आई के अनुसार हमारा आर नहीं बल्कि एम आना चाहिए। तो हम लोग करेंगे क्या, जहां पर आई के अनुसार जहां पर यहाँ पर आई यूज है और आई के अनुसार यहाँ आर लगाया है तो आर नहीं रहेगा, बल्कि हम लोग वहां पर आर की जगह किसका यूज करने वाले हैं, एम का, ठीक है। आई के अनुसार एम आएगा, तो इस तरह से हमारा करेक्ट होगा I who am your friend will help you. इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला सेंटेंस है he availed of the opportunity, यानी उसने अवसर का लाभ उठाया। तो अवेल्ड के साथ मैंने बताया कि हमेशा ही रिफ्लेक्सिव Pronoun यूज होता है, तो ही के अनुसार अवेल के बाद क्या आ जाएगा, हिमसेल्फ। तो हमारा इस तरह से हो जाएगा करेक्ट। तो अवेल्ड हो गया, इसके बाद हमारा क्या आ जाएगा, हिमसेल्फ, ही के अनुसार हिमसेल्फ। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है उसे देखते हैं, he and myself took dinner, यानी वह और मैंने डिनर लिया या फिर शाम का भोजन लिया या रात्रि का भोजन लिया। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि जो रिफ्लेक्सिव Pronoun होता है कभी भी वाक्य का सब्जेक्ट नहीं हो सकता है, मैंने आपको पहले ही बताया। तो यहाँ पर my self जो है वाक्य का सब्जेक्ट है ही के साथ, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर my self है, आप चाहो तो आई लिख दो या फिर आपको आई के साथ my self लिखना होगा। आप इस तरह से कर सकते हैं। जैसे आपको लिखना क्या होगा, देखिए मैं पूरा इसको करेक्ट कर देता हूं, ही एंड I, ठीक है, इसके बाद टुक डिनर, इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, he and I myself took dinner, इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगला है the poor is very miserable, यानी जो पुअर है यानी गरीब लोग काफ़ी माइजरेबल है, दयनीय दिशा यानी दयनीय स्थिति में है या दशा में है। तो यहाँ पर the poor मतलब गरीब लोग, तो इज नहीं आना चाहिए बल्कि आर आना चाहिए। तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है उसमें हमको the poor के अनुसार क्या जाएगा, आर, ठीक है, इज नहीं लिखना होगा बल्कि हमको आर लिखना है। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है उसे देखते हैं, it is I who is your best friend, या मैं ही हूँ जो कि तुम्हारा सबसे अच्छा मित्र हूँ। तो आई के अनुसार यहाँ पर इज नहीं आएगा बल्कि हमारा क्या आएगा, एम आएगा। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, जहाँ पर आई है वहीं पर हमको एम का यूज करना होगा। इसके बाद स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं और अगला जो सेंटेंस है, neither of the students got the prize they expected, यानी नाइदर ऑफ the students विद्यार्थियों में से नाइदर कोई भी नहीं, गॉट the prize पुरस्कार प्राप्त किया, they expected यानी वे आशा किए, जिनसे वे आशा किए उन यानी विद्यार्थियों में से किसी ने भी पुरस्कार प्राप्त नहीं किया। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आ चुका है, तो नाइदर का प्रयोग मैंने अभी अभी आपको बताया जो पहला यहाँ पर क्वेश्चन था उसके लिए कि आपको नाइदर का प्रयोग दो व्यक्तियों के लिए, नन का प्रयोग दो से ज़्यादा व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए किया जाता है। तो हमको नाइदर की जगह क्या करना है, नन, क्योंकि स्टूडेंट्स आया हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग नाइदर की जगह नन का प्रयोग करेंगे, नन ऑफ the students, ठीक है, विद्यार्थियों में से कोई भी नहीं। इसके बाद अगला जो सेंटेंस है उसे देखते हैं। If I go to Kashmir, यदि मैं कश्मीर जाता हूं, I will avail of the opportunity to buy a fine shawl, यानी मैं अवसर का लाभ उठाऊंगा एक अच्छे साल को खरीदने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं अवेल आ चुका है, तो मैंने बताया कि अवेल के बाद रिफ्लेक्सिव Pronoun आता है, निजवाचक सर्वनाम। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, जहां पर हमारा अवेल है उसके बाद हमको आई के अनुसार my self आ जाएगा रिफ्लेक्सिव Pronoun, तो अवेल my self, इस तरह से। तो स्टूडेंट्स यह हो गए जो भी 26 एक्सरसाइज के अंतर्गत क्वेश्चंस पूछे गए थे उनका सॉल्यूशन। यहाँ पर एक क्वेश्चन जो 27 वाला है वो आपके लिए मैंने लिखा है, it is not me who is in love with you. इस सेंटेंस में क्या एरर है, क्या Pronoun संबंधी एरर है, आपको बताना है और अपने जो आंसर है उसे कमेंट के माध्यम से सेंड करना है। I hope students आप लोग अपने आंसर को कमेंट के माध्यम से सेंड करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करेंगे ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके। तो स्टूडेंट्स यह था Syntax टॉपिक के अंतर्गत Pronoun से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट रूल्स थे, मैंने एक्सरसाइज के अंतर्गत जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके माध्यम से Pronoun संबंधित सारे जो इंपॉर्टेंट रूल्स हैं उनको आपको अच्छे से स्पष्ट किया। I hope आपको अच्छे से समझ में आ भी गया होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, क्योंकि इससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए डेली वीडियो प्रोड्यूस करने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.